Hello students, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं Class 9 SST सामाजिक विज्ञान की Worksheet नंबर 65 यानी कार्यपत्रक संख्या 65 को। आज का हमारा चैप्टर रहेगा हिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर Fransisi Kranti। Fransisi Kranti से संबंधित हमें कुछ अनुच्छेद आज की इस Worksheet में मिले हैं। उन अनुच्छेदों को, उन पैराग्राफ को हमें समझना है और उस पर आधारित कुछ प्रश्नों को हमें हल करना है, क्योंकि इस बार हमारे बोर्ड एग्जाम में यानी एनुअल एग्जाम में जो आपका फाइनल एग्जाम होगा उसमें एक क्वेश्चन 4 मार्क्स का स्रोत आधारित रहने वाला है। हमें एक अनुच्छेद दिया जाएगा और उससे संबंधित हमें 4 क्वेश्चन दिए जाएंगे जिनको हमें हल करना होगा। तो इस Worksheet में पहले हम इन सभी अनुच्छेद, जो 4 अनुच्छेद दिए गए, उनको हम पढ़ेंगे, समझने की कोशिश करेंगे, उसके बाद इन पर आधारित प्रश्नों को हल करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस Worksheet की। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी Worksheet नंबर 65 यानी कार्यपत्रक संख्या 65 है। हमारा सब्जेक्ट SST सामाजिक विज्ञान है, जिसमें हम हिस्ट्री चैप्टर नंबर 1 Fransisi Kranti से संबंधित कुछ अनुच्छेद दिए गए जिसको हम समझने की कोशिश करेंगे। आज की दिनांक रहेगी 15 December 2020। पहला जो अनुच्छेद दिया गया है, पूरी आबादी में लगभग 90% किसान थे। कहाँ की आबादी की बात करें, यहाँ पर फ्रांस की आबादी की बात करें तो वहाँ पर लगभग 90% जो लोग थे वो किसान थे, लेकिन जमीन के मालिक किसानों की संख्या बहुत कम थी। इसका मतलब है कि बहुत सारे किसान थे जो केवल काश्तकार थे, जो ज़मीनों पर कृषि किया करते थे, लेकिन ज़मीन उनकी नहीं थी। लगभग 60% जो ज़मीन थी वो कुलीनों, चर्च और तीसरे एस्टेट के अमीरों के अधीन थी। किसानों के पास केवल 40% ज़मीन ही थी। प्रथम जो दो एस्टेट थे, फ्रांस का समाज था, Fransisi Kranti के समय 3 एस्टेट में बंटा हुआ था, प्रथम एस्टेट, द्वितीय एस्टेट और तृतीय एस्टेट। प्रथम एस्टेट में पादरी वर्ग आते थे, द्वितीय एस्टेट में कुलीन वर्ग आता था, और प्रथम जो दो एस्टेट थे उन लोगों को कुछ जन्म आधारित विशेषाधिकार प्राप्त थे। उन विशेषाधिकार मतलब स्पेशल राइट्स, और उनमें से सबसे खास जो स्पेशल राइट था वो था कि राज्य को दिए जाने वाले करों से छूट प्राप्त थी। किनको? प्रथम और द्वितीय एस्टेट को, यानी कि उनको कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ता था। टैक्स कौन देता था? टैक्स देता था जो थर्ड एस्टेट होता था, तृतीय एस्टेट। कुलीन वर्ग को कुछ अन्य सामंती विशेषाधिकार भी प्राप्त थे, जैसे उनको भूभाग दिए गए थे, इसके साथ साथ वो अपनी कुछ सेना भी रख सकते थे, कुछ अन्य अधिकार भी उनको प्राप्त थे। वह किसानों से सामंती कर भी वसूला करते थे। किसान अपने स्वामी की सेवा के, अपने सेवा स्वामी के घर और खेती में काम करते थे, यानी टैक्स तो देते ही थे, साथ ही साथ उनको जो उनके मालिक होते थे, जो सामंत होते थे, उनके घरों में और खेतों में काम करना पड़ता था। उनको ज़रूरत पड़ने पर, आवश्यकता होने पे सैनिक, जो सैनिक सेवाएं हैं वो भी देते थे और सड़कों इत्यादि के निर्माण में भी सहयोग करते थे। यानी उन्हें न केवल उनके ज़मीनों पर कार्य करना होता था, उसके साथ साथ उन्हें टैक्स देने होते थे, उनके घरों के कार्य करने होते थे और आवश्यकता होने पर जो सैन्य सेवाएं हैं वो भी उनके द्वारा दी जाती थी। तो किसानों के हालात जो थे, तृतीय स्टेट के लगभग सभी लोगों के जो हालात थे वो बेहतर नहीं थे, जबकि प्रथम और द्वितीय स्टेट थे उनको कुछ विशेष अधिकार प्राप्त थे। तो ये था हमारा पहला अनुच्छेद। अब हम दूसरा अनुच्छेद पढ़ेंगे, क्योंकि हम प्रश्नोत्तर है वो अंत में डिस्कस करने वाले हैं सभी अनुच्छेदों को। उसके बाद जो दूसरा अनुच्छेद दिया गया, इसमें बात की गई कि Fransisi Kranti से हमें क्या मिला, कि स्वतंत्रता और जनवादी अधिकारों के विचार Fransisi Kranti की सबसे महत्वपूर्ण विरासत थे। दो जो विचार निकल के आए Fransisi Kranti से, एक तो स्वतंत्रता, कि हर किसी को कुछ स्वतंत्रता के अधिकारों की आज़ादी है, उसके पास स्वतंत्रता के अधिकार होने चाहिए हर व्यक्ति के पास। दूसरा था मानव अधिकार, कि सिर्फ राजा के पास ही नहीं, सम्राट के पास ही नहीं, बल्कि आम लोगों के पास भी कुछ अधिकार होने चाहिए। ये विचार हमें कहाँ से मिले? फ्रेंच रेवोल्यूशन से मिले, Fransisi Kranti से मिले। और ये विचार 19वीं सदी में फ्रांस से निकल के बाकी यूरोप में भी फैले और इसके कारण सामंती जो प्रथा थी उसका अंत हो गया। सामंती प्रथा बाकी जनता को एक तरीके से दास बना के रखती थी, लेकिन जब आज़ादी और मानव अधिकारों की बात आई तो सामंती व्यवस्था उसके पैर उखड़ गए। और इन्हीं विचारों के कारण दासता, जो दास प्रथा थी, वो भी धीरे-धीरे खत्म हो गई, क्योंकि ये जो विचार थे स्वतंत्रता और मानवाधिकार, ये दास प्रथा के बिल्कुल विपरीत थे, इसलिए दास प्रथा को भी धीरे-धीरे खत्म होना पड़ा। तीसरा जो अनुच्छेद दिया गया है कि Fransisi Kranti के बाद महिलाओं को बड़ी उम्मीदें थी, उन्होंने बढ़ चढ़ के भाग लिया था, लेकिन उन्हें निराशा हाथ लगी। क्यों? क्योंकि 1791 के संविधान में उन्हें निष्क्रिय नागरिक का दर्जा दिया गया था। दो प्रकार के नागरिक थे, सक्रिय और निष्क्रिय। सक्रिय एक्टिव जो सिटीजन उनको माना गया था, जिनको वोट डालने का अधिकार दिया गया था। वोट डालने का अधिकार कुछ धनी पुरुषों को मिला था, सभी पुरुषों को भी नहीं मिला था। पच्चीस पच्चीस वर्ष से अधिक उम्र के जो निश्चित कर अदा करते थे उनको क्या दिया गया था? वोट डालने का अधिकार दिया गया था। उन्हें सक्रिय नागरिक कहा गया। और महिलाएं क्या थी? क्योंकि इनको वोट डालने का अधिकार नहीं मिला था तो ये निष्क्रिय नागरिक थे, तो इनको काफ़ी निराशा हाथ लगी थी। महिलाओं की जो मुख्य मांगे थी उस वक्त वो था एक समान मताधिकार, यानी वोट डालने का अधिकार उनको दिया जाए, असेंबली के लिए चुने जाने का भी उनको अधिकार दिया जाए ताकि वो अपनी बात को असेंबली में रख पाए। और तीसरा था राजनीतिक पदों की भी मांग की कि उन्हें भी नियुक्त किया जाए राजनीतिक पदों पर, ताकि वो समाज में बराबरी का दर्जा प्राप्त कर सके। उनका मानना था कि तभी नई सरकार उनके हितों का प्रतिनिधित्व हो पाएगा नई सरकार में, जब वो आगे बढ़ेंगी। अगर वो ही आगे नहीं बढ़ेगी असेंबली तक या फिर राजनीतिक पदों पर नहीं जा पाएगी तो उनके हकों की बात कोई नहीं करेगा।
तो ये था तीसरा अनुच्छेद। चौथा जो अनुच्छेद दिया गया उसको हम समझते हैं। इसमें तीसरे स्टेट की बात की गई है कि तीसरे स्टेट में कौन-कौन शामिल थे। उसमें सौदागर यानी व्यापारी और निर्माता यानी छोटे जो कारखाने जिनके थे वो, इसके साथ साथ जो प्रशासनिक सेवा में थे जैसे वकील थे वो भी शामिल थे। इसका मतलब है पढ़ा लिखा वर्ग था तीसरा स्टेट। इनके साथ साथ किसान, मजदूर, जो काश्तकार थे वो भी तीसरे स्टेट का ही हिस्सा थे। ये सभी पढ़े लिखे थे और इनका मानना था कि समाज के किसी भी समूह के पास जन्म पर आधारित विशेषाधिकार नहीं होने चाहिए। उनका मानना था कि किसी व्यक्ति की सामाजिक हैसियत का आधार उसकी योग्यता होनी चाहिए, न कि जन्म। तो ये हमारे चार अनुच्छेद दिए गए इस Worksheet में। अब हम प्रश्नोत्तर को डिस्कस करेंगे। प्रश्नोत्तर जो पहला हमारा क्वेश्चन दिया गया कि कितने प्रतिशत आबादी किसानों की थी, कहाँ? फ्रांस में, Fransisi Kranti के समय। तो हमारा उत्तर रहेगा कि 90% आबादी किसानों की थी। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन दिया गया, जो सेकंड क्वेश्चन दिया गया कि किन वर्गों को जन्मना विशेषाधिकार प्राप्त है, यानी कि जन्म पर आधारित विशेष अधिकार प्राप्त थे किन वर्गों को। तो प्रथम दो स्टेट यानी कुलीन वर्ग और पादरी वर्ग को जन्म आधारित विशेष अधिकार प्राप्त थे। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन दिया गया कि किसानों को कर्ज चुकाने के अलावा क्या-क्या काम करने होते थे। तो किसानों को कर्ज चुकाने के अलावा अपने स्वामी के घर सेवाएं देने, खेतों में काम करने, सैन्य सेवाएं देने और सड़कों के निर्माण में सहयोग देने के लिए वो बाध्य थे। यानी ये सभी काम भी उनको करने पड़ते थे कर्ज चुकाने के अलावा। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन दिया गया कि प्रथम और द्वितीय स्टेट को मिलने वाला सबसे महत्वपूर्ण विशेषाधिकार क्या था। तो उनको मिलने वाला सबसे महत्वपूर्ण विशेषाधिकार था करों से छूट, उनको कर टैक्स नहीं देने पड़ते थे। नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन यानी कि सेकंड अनुच्छेद है, दूसरा अनुच्छेद है, उसका पहला क्वेश्चन रहेगा Fransisi Kranti की सबसे महत्वपूर्ण विरासत क्या थी। सबसे महत्वपूर्ण विरासत या देन क्या थी? तो स्वतंत्रता और मानवाधिकारों के विचार Fransisi Kranti की सबसे महत्वपूर्ण विरासत थी, जो आगे चल के हमारे विकास का, मानव विकास का, सामाजिक विकास का एक आधार बने। सेकंड जो क्वेश्चन दिया गया, यूरोप में सामंती व्यवस्था के अंत का क्या कारण रहा। तो यूरोप में सामंती व्यवस्था के अंत का मुख्य कारण था स्वतंत्रता और मानवाधिकारों के विचारों का प्रसार, क्योंकि जब स्वतंत्रता और मानवाधिकार के विचारों का प्रसार हुआ तो सामंती व्यवस्था है वो धीरे-धीरे अपने पांव उनके उखड़ गए। उसके बाद तीसरा जो प्रश्न दिया गया है सेकंड अनुच्छेद का, वो दिया गया कि Fransisi Kranti ने यूरोप को किस प्रकार प्रभावित किया। Fransisi Kranti ने यूरोप में राष्ट्रवाद और राष्ट्र राज्य के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया था, क्योंकि Fransisi Kranti के बाद एक तो राष्ट्रवाद की भावना यूरोप में तेजी से फैली, साथ ही साथ राष्ट्र राज्यों का भी गठन हुआ, जैसे जर्मनी, इटली, ब्रिटेन इत्यादि, जिनके बारे में आप टेंथ क्लास में पढ़ने वाले हो। उसके बाद सेकंड जो हमारा पैराग्राफ दिया गया उसका फोर्थ क्वेश्चन, Fransisi Kranti ने दास प्रथा को किस प्रकार प्रभावित किया? Fransisi Kranti ने दो विचार दिए थे, एक तो स्वतंत्रता का और एक मानवाधिकार का। स्वतंत्रता और मानवाधिकार की अगर बात हो रही हो तो दास प्रथा कैसे रह सकती है? तो Fransisi Kranti ने स्वतंत्रता और मानवाधिकार जैसे विचार दिए जिसे दास प्रथा की समाप्ति को बल मिला। काफ़ी सारे लोगों ने बात की कि अगर हम अपने मानवाधिकारों की बात कर सकते हैं तो सभी मानव के अधिकारों की बात की जानी चाहिए और किसी भी मानव को दास बनाना गलत है। तो ये था हमारा सेकंड अनुच्छेद, सेकंड पैराग्राफ। अब हम थर्ड जो पैराग्राफ दिया गए उसको समझने की कोशिश करेंगे, उससे रिलेटेड क्वेश्चन है वो डिस्कस करेंगे। जो तीसरा अनुच्छेद है उसका फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया, 1791 के संविधान में सक्रिय नागरिक का दर्जा किन्हें दिया गया था? तो 1791 के संविधान में धनी पुरुष वर्ग जिनकी आयु 25 वर्ष से अधिक थी उन्हें सक्रिय नागरिक का दर्जा दिया गया था। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया सेकंड है थर्ड अनुच्छेद का, महिलाओं ने क्या मांग रखी थी, महिलाओं की क्या क्या मांगे थी? तो महिलाओं ने एक समान मताधिकार, राजनीतिक पदों और असेंबली में चुने जाने के अधिकारों की मांग रखी थी कि उनको असेंबली में चुना जाए, राजनीतिक पद दिए जाएं और वोट डालने का पुरुषों के समान एक समान अधिकार उनको मिलना चाहिए। उसके बाद तीसरा है, महिलाओं ने राजनीतिक अधिकारों की मांग क्यों रखी थी? तो महिलाओं ने राजनीतिक और सामाजिक समानता के लिए राजनीतिक अधिकारों की मांग रखी थी, क्योंकि उनका मानना था कि अगर राजनीतिक अधिकार मिलेंगे तभी वो अपनी मांगे हैं उनको आगे उठा पाएगी, अपने हकों के लिए आवाज़ उठा पाएगी। तो उन्होंने राजनीतिक और सामाजिक समानता के लिए राजनीतिक अधिकारों की मांग रखी थी। उसके बाद नेक्स्ट जो फोर्थ क्वेश्चन दिया गया है थर्ड अनुच्छेद का, महिलाओं को समान अधिकार मिलने से क्या परिवर्तन आ सकता है? तो महिलाओं को अगर समान अधिकार मिलेंगे तो समान अधिकार मिलने से सामाजिक समानता बढ़ेगी और देश के विकास में महिलाओं की भागीदारी में भी बढ़ोतरी होगी। तो सामाजिक समानता और देश के विकास में उनकी भागीदारी के लिए जरूरी है कि एक समान अधिकार मिले। उसके बाद हमारा फोर्थ चौथा अनुच्छेद दिया गया, उसका फर्स्ट क्वेश्चन है, तीसरे एस्टेट में कौन-कौन से वर्ग शामिल थे? तो तीसरे एस्टेट में व्यापारी, वकील, कारीगर, काश्तकार, किसान, मजदूर इत्यादि शामिल थे। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है फोर्थ अनुच्छेद का, क्या अमीर पादरी भी तीसरे एस्टेट के सदस्य थे? तो नहीं, जो पादरी है वो प्रथम एस्टेट के सदस्य थे, तीसरे के नहीं थे। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन दिया गया है कि तीसरे एस्टेट के लोगों का विशेषाधिकार के बारे में क्या मानना था? तो तीसरे एस्टेट के लोगों का मानना था कि किसी भी वर्ग के पास जन्म आधारित विशेषाधिकार नहीं होने चाहिए। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है जो लास्ट क्वेश्चन आज की Worksheet का, तीसरे एस्टेट के लोगों के अनुसार सामाजिक हैसियत का आधार क्या होना चाहिए? तो तीसरे स्टेट के लोगों के अनुसार सामाजिक हैसियत का आधार योग्यता होना चाहिए। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट, काफ़ी आसान थी, लेकिन इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें वो थोड़े ज़्यादा थे। उम्मीद करता हूँ आपकी स्टडी बेहतर तरीके से चल रही होगी। अगर आपको आज की हमारी ये वर्कशीट अच्छी लगी, समझ में आई है, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.